प्याज निर्यात को लेकर आपस में भिड़े कारोबारी। बहरीन और मॉरिशस को प्याज निर्यात की अनुमति देने के भारत सरकार के हालिया फैसले ने निर्यात उद्योग के भीतर विवाद पैदा कर दिया है। उद्योग जगत के खिलाड़ियों के अनुसार इन देशों में भारतीय प्याज के सीमित ऐतिहासिक आयात के बावजूद सरकार के कदम ने बड़े आयातकों को अपेक्षित और निराश महसूस किया है। उद्योग जगत के आलोचकों का तर्क है कि बहरीन और मॉरिशस जैसे छोटे देशों के प्रति सरकार का अलग रवैया बड़े आयातकों के साथ भारत के व्यापार संबंधों को नुकसान पहुँचा सकता है। उनका सुझाव है कि पक्षपातपूर्ण दिखने से बचने के लिए निर्यात को सभी देशों के लिए सही तरीके से खोला जाना चाहिए या बिल्कुल नहीं खोला जाना चाहिए। विशेष रूप से बहरीन को प्याज निर्यात करने के निर्णय ने चिंता बढ़ा दी है। बहरीन की न्यूनतम प्याज आवश्यकताओं के बावजूद कुछ चयनित निर्यातकों ने सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात तक पहुँच के साथ इसके रणनीतिक स्थान का लाभ उठाया है। कथित तौर पर कुछ निर्यातक अधिकतम मुनाफा कमाने के लिए बहरीन में प्याज आयात करने और फिर सड़क मार्ग से पड़ोसी देशों में प्याज ले जाने की योजना बना रहे हैं। इससे निर्यातकों को अच्छा खासा मुनाफा कमाने में मदद मिलेगी। वहीं आलोचकों का कहना है कि ऐसे देशों का समर्थन करने के पीछे के तर्क पर सवाल उठ रहे हैं, जो कि नीदरलैंड और मिस्र जैसे अन्य स्रोतों से आयात करते हैं। उनका कहना है कि इन देशों ने अधिशेष के समय में भारत का समर्थन नहीं किया है और इसीलिए भारत को व्यापार संबंधों में निष्पक्षता और पारस्परिकता सुनिश्चित करने के लिए अपनी निर्यात रणनीति पर पुनर्विचार करना चाहिए। उद्योग से मिली जानकारी के अनुसार इंडोनेशिया सहित कुछ देशों ने भारत के निर्यात प्रतिबंध का हवाला देते हुए भारतीय प्याज के लिए अपना कोटा खोलने से इनकार कर दिया है। इससे संभावित रूप से मार्च 2025 तक इंडोनेशिया को निर्यात रुक सकता है। प्याज एक्सपर्ट्स का कहना है कि मलेशिया और यूएई जैसे देशों जिनकी औसत आयात हिस्सेदारी 10 फीसद है, ने चालू वर्ष में अपने कोटे का उपयोग नहीं किया है। इन बड़े आयातकों का सपोर्ट करना अधिक नैतिक होगा। आपको बता दें कि भारत ने घरेलू बाजार में प्याज की कीमतों पर नियंत्रण बनाए रखने के लिए 7 दिसंबर 2023 से export पर बैन लगा रखा है, लेकिन हाल ही में कुछ देशों में थोड़ी मात्रा में प्याज निर्यात करने की बात कही गई है। इसके बाद उद्योग जगत में एक नया विवाद पैदा हो गया है। Bureau report, market times TV.